कुंडा गाउं जिले से लगवक 40 किलिमेटर के दूरी पर बसा ग्राम पंचाय कोंगेरा जहां पर विद्दूट ट्रांसफार्मर खराब होने के करण गाउं में विद्दूली की समस्या बनी होई थी यह आपका अभी जो ट्रांसफार्मर दिखा यह कब से बंद पड़ा है यह लगवक तीन मेना हो रहा है इन लोग क्या है मिस्ति लोग जो एक पूरा गाड़ी लेके आई हां देखे तब देखे तब उसके बाद भी नहीं जला तो पिर हम लोग बुलाए उनको बार बार इस समस्या को लेकर मैंने एक इसू वीडियो बनाया और गाहवालों के साथ मिलकर ग्रामेंड विद्धुत अभियंता के कारलय में जापोंचे और वहां पर हमने एक लिखिक आवेदन दिया और इस ट्रास्पार्मर खराब होनी की जानकरी दी आपने वीडियो के मादेम से खल को पाया गाह महीं बदला वाया कि जो ट्रास्पार लगा तबसे जिसे बचों को पढ़ने लेकिने सुवीदा हो गया और जो त्यामारे टीवी देखने में और मोबेल चार्ट करने और महिलों को पाना बनाने में इस बद जो सुवीदा हो अधिकारी को इसकी जानकारी होने के करण कुछ ही दिनों बाद यह ट्रास्पार्मर जिसे बदला गया और आज इस गाउं में नया ट्रास्पार्मर लगाए जिसके चलते गाउं में परियाप मातरा में विदुत सुवीदा उपलब्ध है महिलाओं को रातों में चुला चौका करने में बच्चों को अढ़ाई करने में एवं किसानों को अपने खेतों में सिचाई करने में सहुलत हो रही है जिसके कारण गाउं में एक खुसी का माह दन्यवाद देना चाहता हूं कि इंडिया अनहर्ड के लिए साथ भी मैं इस वीडियो के माध्यम से अधिकारी को धन्यवाद देना चाहूंगा। मैं खेरेंद्र यादव इंडिया अनहर्ड के लिए कॉंडा गाउं 36 गड़।